व्यूअर्स जस्ट इमेजिन वैज्ञानिकों ने आर्टिफिशियल तरीके से बच्चों को क्रिएट करके स्पेसशिप के अंदर बिठाकर गैलेक्सी में इंसानी सभ्यता को बसाने के लिए भेज दिया था। लेकिन जब वो सारे बच्चे धीरे धीरे बड़े होते हैं, तब उन सभी के साथ अंतरिक्ष में डरा देने वाली और जानलेवा घटनाएं घटना स्टार्ट हो गई थी। कहानी की शुरुआत में हमें एक research ऑर्गेनाइजेशन दिखाई जाती है, जिसकी चेयरमैन सभी को ये बता रही थी कि हमारा अर्थ अब रहने लायक नहीं रह गया है। इसीलिए कई सालों की मेहनत के बाद उनकी टीम ने एक ऐसा प्लेनेट खोज निकाला था जहाँ पर हम इंसान रह सकते थे। लेकिन उस प्लेनेट तक पहुंचने के लिए 90 इयर्स का समय लगने वाला था। लेकिन उन सभी को अपनी इंसानी सभ्यता बचाने के लिए वहां पर पहुंचना ही पड़ेगा। इसीलिए बहुत सोचने के बाद ये एक प्लान बनाया जाता है कि वो स्पेसशिप के अंदर तीन जनरेशन को इंक्लूड करेंगे। जैसे कि पहली जनरेशन स्पेसशिप से बैठकर निकलती है, तब उस टारगेटेड प्लेनेट पर उन जनरेशन के ग्रैंड सन्स पहुंचेंगे। लेकिन अब रिचर्ड नाम का एक वैज्ञानिक इस पूरे प्लान पर एक सवाल करता है। उसके हिसाब से जो भी बच्चे स्पेसशिप में भेजे जाएंगे वो बहुत ही ज्यादा इंटेलिजेंट और सर्वाइव करने वाले होने चाहिए, क्योंकि अगर नॉर्मल इंसान को स्पेसशिप में भेजा जाएगा तब वो इतने टाइम तक सर्वाइव कर ही नहीं सकते थे। रिचर्ड की इन सारी बातों को research ऑर्गेनाइजेशन ने नोट कर लिया था और अब उन लोगों ने कई महीनों की मेहनत के बाद आर्टिफिशियल तरीके से बच्चों को क्रिएट करना स्टार्ट कर दिया था। इन सभी का दिमाग नॉर्मल बच्चों से काफी ज्यादा होता है और तो और उन सारे बच्चों को स्टार्टिंग से ही कहीं भी बाहर जाने नहीं दिया जाता था। कोशिश पूरी होती थी कि उनके चारों तरफ का एनवायरनमेंट एकदम स्पेसशिप जैसा हो, जैसे कि उन्हें कुछ पता ही नहीं चले कि इसके बाहर भी कोई दुनिया है। रिचर्ड तो हमेशा उन सभी के साथ जाता था और उनके साथ मजे करता था। बहुत ही कम टाइम में मानो रिचर्ड उन सभी का पेरेंट्स बन गया हो। और अब मिशन को स्टार्ट करने का टाइम आ जाता है, यानी कि उन सारे बच्चों को स्पेसशिप के अंदर बिठाकर प्लेनेट की तरफ रवाना कर दिया जाएगा। लेकिन रिचर्ड को कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि अगर ये सब मिशन में चले गए ना तब वापस आने का कोई चांस ही नहीं था। इसीलिए रिचर्ड अपने सीनियर मैनेजर से बात करता है कि वो भी इन सभी बच्चों के साथ मिशन पर जाएगा। सीनियर मैनेजर रिचर्ड को एक बार फिर से याद दिलाती है कि अगर वो इस मिशन में चले गया ना तो फिर वापस कभी लौट कर नहीं आएगा। रिचर्ड तो इस बात के लिए भी मान जाता है और अब रिचर्ड बाकी सभी के साथ टारगेटेड प्लेनेट की तरफ लॉन्च कर लेता है। धीरे धीरे टाइम बीतने के साथ साथ वो सारे बच्चे टीनेजर्स बन गए थे। उनके पास इतनी एबिलिटीज और सोचने की क्षमता आ गई थी कि वो सब मिलकर स्पेसशिप को अच्छे से कंट्रोल कर ले रहे थे। रिचर्ड तो उन सभी लोगों का प्रोफेसर बन गया था। स्पेसशिप पर मौजूद सारे लड़के लड़कियां सिर्फ अपना काम ही करते थे। उनके अंदर ना ही कोई फीलिंग्स थी और ना ही कोई सेंसेशन, मानो उनकी लाइफ सिर्फ इतनी ही है। उन सभी लड़के लड़कियों को पता नहीं क्यों एक ब्लू कलर का सीरम दिया जाता था पीने के लिए और ये मैंडेटरी था कि सारे लोग ये सीरम पिएं। अब हमें सैला नाम की एक लड़की दिखाई जाती है जो बड़े ही मासूम तरीके से स्पेसशिप के बाहर देखकर कुछ सोच रही थी। इसके बाद सैला डायरेक्टली रिचर्ड के पास आ गई थी जो बात कर रही थी उन सभी के बारे में।
सेला का ये कहना था कि उन सभी लोगों की जिंदगी की कीमत है भी कि नहीं, क्योंकि वो सब यहाँ पर कब से बंद हैं। तब जाकर रिचर्ड समझाता है कि वो सब एक मिशन पर हैं और ऐसा नहीं कि उनकी जिंदगी की कोई वैल्यू नहीं है, बस हमें अपनी कंट्री के काम आना है। अब हमें क्रिस्टोफर नाम का एक लड़का दिखाया जाता है जो लेबोरेटरी में research करने का काम किया करता था। उसी दौरान क्रिस्टोफर को टी फाइव सिक्स जे नाम के केमिकल के बारे में पता चलता है। क्रिस्टोफर को सिर्फ ये बात पता चली थी कि जो ब्लू लिक्विड वो सब पी रहे थे, ये केमिकल उसी के अंदर मिला हुआ था। इसीलिए अब क्रिस्टोफर अपने एक दोस्त जैक के साथ केमिकल के बारे में पता करने के लिए चला गया था। सिस्टम में चेक करने के बाद वो दोनों बहुत ही ज्यादा शॉक हो जाते हैं। दरअसल ये केमिकल उन सारे लोगों को जानबूझकर दिया जा रहा था, क्योंकि इस केमिकल के पीने की वजह से ना ही उन्हें कुछ महसूस होता था और ना ही उनके अंदर फीलिंग्स जागती थी। इसके बाद क्रिस्टोफर और जैक ने ये डिसाइड किया कि वो ब्लू वाला लिक्विड पियेंगे ही नहीं। उन दोनों ने तो कई दिनों से वो लिक्विड पीना ही छोड़ दिया था, लेकिन इसका अंजाम आगे चलकर बहुत ही ज्यादा भयानक होने वाला था। अब यहाँ सारे लोग खाना लेने के लिए लाइन लगा लेते हैं। क्रिस्टोफर सेला के पीछे खड़ा हुआ था और अब तो उसे सेला पसंद आने लगी थी। क्रिस्टोफर लगातार सेला को घूरता ही रहता है, लेकिन अब खाना खाने के बाद जैक ने आकर सेला का हाथ पकड़ लिया था। उसे भी सेला बहुत ही ज्यादा अच्छी लगने लगी थी। रिचर्ड तुरंत ये सारी चीजें देख लेता है। वो लगातार जैक को सेला का हाथ छोड़ने के लिए कह रहा था। जैक हाथ तो छोड़ देता है, लेकिन ये सारी चीजें वो ब्लू लिक्विड ना पीने की वजह से हो रही थी। अब तो क्रिस्टोफर और जैक की फीलिंग्स भी जगना स्टार्ट हो जाती हैं। वो दोनों बाकी लोगों से काफी ज्यादा एग्रेसिव हो गए थे। अब दूसरी तरफ रिचर्ड सेला के साथ एक रूम में मौजूद था, जो उसे डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स के बारे में बता रहा होता है। जैक और क्रिस्टोफर भी घूमते घामते वहां पर आ गए थे और तब उन्होंने देखा कि रिचर्ड ने सेला के कंधे पर हाथ रखा हुआ है। वो दोनों इस बात से बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गए थे, पर अभी के लिए जैक और क्रिस्टोफर वहां से चले जाते हैं। अब एक दिन रिचर्ड सभी को बताता है कि उनका अर्थ से कांटेक्ट टूट गया है, क्योंकि स्पेसशिप के कम्युनिकेशन सिस्टम में कुछ खराबी आ चुकी है। इसीलिए रिचर्ड डिसाइड करता है कि वो क्रिस्टोफर के साथ बाहर स्पेसशिप को ठीक करने जाएगा। वो सारे लोग तैयारी करना स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ जैक फिर से सेला के पास आने की कोशिश करता है। उसने तो सेला के बॉडी पर टच करना भी स्टार्ट कर दिया था। सेला तो अपने आप को बचाने के लिए जैक को पीछे ढकेलती रहती है। तभी सही टाइम पर रिचर्ड वहाँ पर आके जैक को सेला से दूर कर देता है। जैक एकदम गुस्सा होकर वहाँ से भाग गया था। रिचर्ड को कुछ भी समझ में नहीं आता कि जैक ऐसा बिहेव क्यों कर रहा है। अब कुछ टाइम बाद रिचर्ड और क्रिस्टोफर स्पेसशिप के बाहर चले जाते हैं कम्युनिकेशन सिस्टम को ठीक करने के लिए। उन दोनों को वहाँ पर बड़ी सावधानी बरतनी पड़ेगी। लेकिन अब जैक पता नहीं क्यों कंट्रोल सिस्टम में आ गया था और वो वहाँ पर कुछ न कुछ तो करने लगता है। वहाँ रिचर्ड ने अपना काम स्टार्ट कर दिया था और क्रिस्टोफर उसकी हेल्प कर रहा था। तभी अचानक से रिचर्ड को एक झटका लगता है, जिससे कि वो बहुत ही ज्यादा घायल हो गया था। स्पेसशिप के तो बहुत सारे सिस्टम खराब होकर जलना स्टार्ट हो गए थे, लेकिन क्रिस्टोफर कैसे भी करके रिचर्ड को स्पेसशिप के अंदर लेके आ जाता है। अच्छे से देखने के बाद ये पता चला कि रिचर्ड को बहुत ही ज्यादा चोट लगने की वजह से वो मारा जा चुका है, जिससे कि सारे लोग बहुत ही ज्यादा डर गए थे। आखिर ये कैसे हुआ किसी को भी नहीं पता था। जैक का दोस्त बता रहा था कि उसने स्पेसशिप के बाहर एक क्रिएचर को देखा था। हालांकि जब वो कैमरे में फुटेज चेक करते हैं तब वो सारे ब्लर हो चुके थे, लेकिन अब उन्हें इन सारी चीजों से आगे बढ़ना पड़ेगा।
रिचर्ड के जाने के बाद अब वो सब स्पेसशिप के नए कैप्टन का चुनाव करने लग जाते हैं। वोटिंग में जैक और क्रिस्टोफर खड़े हुए थे, लेकिन सबसे ज्यादा वोट क्रिस्टोफर को मिले होते हैं, इसीलिए क्रिस्टोफर स्पेसशिप का नया कैप्टन बन जाता है। जैक को इस बात पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा था, लेकिन वो अब क्रिस्टोफर के साथ रहने का नाटक करने लगता है। क्रिस्टोफर ने सारे लोगों को अपने अपने काम बता दिए थे। वो सब मिलकर स्पेसशिप को ठीक करते हैं और आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। सैला तो रिचर्ड के कमरे में आकर उसकी चीजों को देखने लग जाती है। वहाँ पर तो रिचर्ड के फैमिली की फोटोज भी मौजूद थी। सैला को रिचर्ड की बहुत ही ज्यादा याद आ रही थी। अब एक दिन क्रिस्टोफर देखता है कि सभी लोग काम नहीं कर रहे हैं। वो डायरेक्टली जैक के पास चले गया था, जो उसे बता रहा होता है कि रेफ्रिजरेटर सिस्टम खराब हो चुका है, इसीलिए उनका रखा हुआ खाना भी बेकार हो जाएगा। सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए क्रिस्टोफर ने सारे खाने को खत्म करने का जिम्मा उठा लिया था और अब उस रात सभी लोग पहली बार खाने की पार्टी करते हैं। अब कुछ दिनों बाद जैक और उसके दोस्तों ने सभी को भड़का दिया था कि वो ब्लू लिक्विड ना पिए, क्योंकि उस लिक्विड में ड्रग्स है। ये बात सुनकर सभी लड़के लड़कियों ने ब्लू लिक्विड पीना बंद ही कर दिया था और अब देखते ही देखते सभी लड़की लड़कियों का बिहेवियर एकदम से चेंज हो जाता है। वो लिक्विड ना पीने की वजह से सभी लोगों में फीलिंग्स आ चुकी थी और अब जो उनके मन में आ रहा था वो सब वही कर रहे थे। समय के साथ वहाँ के लड़के लड़कियां एकदम से एग्रेसिव हो जाते हैं। उन्होंने तो स्पेसशिप का काम करना भी बंद कर दिया था। वो सब सिर्फ खाते थे और टीवी देखते थे। जिन लोगों ने लिक्विड नहीं पिया था वो बहुत ही ज्यादा गुस्सा होकर एक दूसरे से लड़ाई करना स्टार्ट कर देते हैं। जब सेला और क्रिस्टोफर सभी को अपने अपने काम पर जाने के लिए कह रहे थे, तब जैक जवाब देता है कि वो सब किसी के गुलाम नहीं है, वो सब अब पूरी तरीके से आजाद हैं और जहां मन चाहे वहां जा सकते हैं। देखकर ऐसा लग रहा था कि जैक ने अपनी खुद की टीम बना ली है, क्योंकि कई लड़के लड़कियां तो जैक के साथ ही चले गए थे। इसके बाद जब क्रिस्टोफर और उसके दोस्त फुटेज में चेक करते रहते हैं कि बाहर कौन सा क्रिएचर मौजूद है, हालांकि इमेज अच्छे से नहीं आ रही थी, लेकिन क्रिस्टोफर बार बार प्रोसेसिंग करके उसकी क्वालिटी को बढ़ाता जा रहा था। तभी उन सभी को एक बात पता चली जिससे कि उनके पैरों तले जमीन खिसक गई थी। ये फुटेज उस टाइम की होती है जब रिचर्ड मारा गया था और ये सारी चीजें जैक ने अपने दोस्त के साथ मिलकर की थी। उसी ने ही रिचर्ड के पास वाले सिस्टम में शॉर्ट सर्किट किया था जिससे कि उसकी जान चली गई। क्रिस्टोफर और बाकी सब इस बात से बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं, इसीलिए अब क्रिस्टोफर ने जैक के पास आकर उसकी वो फुटेज प्ले कर दी थी जिसमें साफ साफ दिख रहा था कि जैक ने अपने दोस्त के साथ मिलकर रिचर्ड की जान ली है। जैक के टीम मेंबर्स ये देखकर बहुत ही ज्यादा शॉक हो गए थे, लेकिन अब जैक ने अपने टीम मेंबर्स को क्रिस्टोफर के खिलाफ बहुत ही ज्यादा भड़का दिया था, इसीलिए क्रिस्टोफर के बाकी टीम मेंबर्स को वहां से अपनी जान बचाकर भागना पड़ा। जैक अपने टीम मेंबर्स को अपनी सुरक्षा करने के लिए कोई भी चीज उठा लेने के लिए कहता है जिसे कि वो सब एक हथियार की तरह यूज कर सकें। और अब वो लोग लगातार क्रिस्टोफर और उसके दोस्तों को मारने के लिए निकल पड़े थे। क्रिस्टोफर सेला और बाकी सभी के साथ एक रूम में आकर छुप गया था। तभी सेला क्रिस्टोफर को बताती है कि उसने रिचर्ड की एक बुक में पढ़ा था कि इस जगह पर एक स्पेशल कमरे में बहुत सारे हथियार मौजूद हैं, इसीलिए अब क्रिस्टोफर लगातार उन सारे हथियारों को ढूंढने लगता है। लेकिन क्रिस्टोफर से पहले पता नहीं कैसे जैक उस रूम में पहुंच गया था।
और अब जैक और उसके टीम मेंबर्स ने सारे के सारे एडवांस हथियार अपने पास रख लिए होते हैं, यानी कि अब क्रिस्टोफर और उसके दोस्त कहीं भी भागकर जा नहीं सकते थे। जैक की पूरी टीम एकदम पागलों की तरह उन्हें ढूँढने लगी थी। जैक ने तो अपना धौस जमाने के लिए क्रिस्टोफर की एक फ्रेंड को गोली भी मार दी थी और अब वो लगातार पीछे भागते रहता है क्रिस्टोफर और सेला को मारने के लिए। वो दोनों तो जल्द से जल्द एक रूम में जाकर छुप गए थे, लेकिन जैक जैसे ही रूम के अंदर आता है, उस स्पेसशिप का डोर ओपन होने की वजह से बाहर खींचा चला जा रहा था। लेकिन जैक इतनी जल्दी हार नहीं मानता। उसने तो क्रिस्टोफर को पकड़ लिया था और अब दोनों में हाथापाई होना स्टार्ट हो गई थी। बेचारा क्रिस्टोफर स्पेसशिप से बाहर चले जाता है, लेकिन जैक तो अभी भी स्पेसशिप के अंदर आने की कोशिश कर रहा था। तभी सेला ने बड़ी हिम्मत करके अपने पैरों से जैक को मार दिया था, जिससे कि जैक दूर स्पेस में चले जाता है। सेला बहुत ही ज्यादा डर गई थी क्योंकि क्रिस्टोफर भी स्पेस में चला गया है, लेकिन जब उसने ध्यान से देखा तब क्रिस्टोफर स्पेसशिप को पकड़कर खड़ा था। और तो और उन दोनों ने सेफ्टी के लिए स्पेस सूट पहन कर रखा था, यानी कि स्पेस में अब तक उसका भरता बन गया होगा। सेला कैसे भी क्रिस्टोफर को स्पेसशिप के अंदर खींचती है और अब वो दोनों बिना देरी किए बाकी लोगों के पास चले गए थे। क्रिस्टोफर ने बताया कि अब जैक मर चुका है, इसीलिए इस पूरे जगह का कैप्टन मैं हूँ और सभी को मेरे हिसाब से ही चलना पड़ेगा। क्रिस्टोफर तो एक बहुत ही अच्छा आदमी होने के साथ साथ काफी अच्छा कैप्टन भी था और अब क्रिस्टोफर के मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग सारे लोग अपना अपना काम करने लगे थे। हालांकि उन लोगों ने लिक्विड पीना बंद कर दिया था, इसी वजह से उन लोगों में फीलिंग्स जागना स्टार्ट हो जाती हैं। थोड़ा टाइम बीतने के बाद सारे लड़की लड़कियां एक दूसरे के साथ प्यार करके चिल्ड्रंस पैदा करते हैं और अब हमें पूरे 80 साल बाद का सीन दिखाया जाता है, जहां पर फर्स्ट जनरेशन वाले काफी बूढ़े हो चुके थे और अब उनकी स्पेसशिप टारगेटेड प्लेनेट तक पहुंच गई थी, जहां पर उन्हें इंसानी सभ्यता को बढ़ाना था। और इसी तरीके से हमारी ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना, तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे बहुत ही ज्यादा मोटिवेशन मिलेगा आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।